सभी साथियों को जय हिंद। मैं आपका साथी Dr. Ashok sharma एक बार फिर से आप सब लोगों के साथ Winners World सीखेंगे नहीं तो जीतेंगे कैसे। और कल आरपीएससी ने जो School Lecturer English के लिए प्रोविजनल लिस्ट जारी की है, Provisional Cut Off जारी की है, उसके बाद तो आप और हम और भी मजबूती से कह सकते हैं कि Winners World सीखेंगे नहीं तो जीतेंगे कैसे। सबसे पहले तो उन सभी अभ्यर्थियों को मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ जिन लोगों ने इस प्रोविजनल लिस्ट में अपना स्थान बनाया है। हमारे विनर्स को बहुत बहुत बधाइयाँ। और वे बच्चे जो हमारे, अ, ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से नहीं जुड़े हुए थे, हमसे नहीं पढ़े हैं, किसी अन्य सम्मानित शिक्षक से पढ़े हैं, अपनी सेल्फ स्टडी की है और उन बच्चों ने भी अपना स्थान इसमें बनाया है, उनको भी मेरी तरफ से बहुत बहुत बधाइयाँ और अंतिम चयन के लिए शुभकामनाएँ। आज के सेशन में हम किन-किन बातों पे चर्चा करेंगे। सबसे पहले तो जो कल प्रोविजनल लिस्ट आई है, Provisional Cut Off आई है, उस पर चर्चा करेंगे हम। उसके बाद Final Cut Off क्या हो सकती है। कल से बहुत सारे बच्चे यही मैसेज कर रहे हैं कि सर Final Cut Off क्या हो सकती है, इस कट ऑफ में और Final Cut Off में कितना अंतर रह सकता है, हम समझने का प्रयास करेंगे। 2018 में provisional list, Provisional Cut Off और Final Cut Off में कितना अंतर रहा था, उससे समझने का प्रयास करेंगे और फिर अब कितना रह सकता है इस पे चर्चा करेंगे। उसके बाद क्या इस कट ऑफ का किसी भी प्रकार से RPSC Second Grade, REET Mains की कट ऑफ पे कोई असर पड़ सकता है, या फिर क्या कहीं भी दोनों एक दूसरे से संबंधित हैं, क्या कट ऑफ जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी उससे ज्यादा रही है। इस प्रकार के जो भी आपके सवाल थे उन सभी सवालों का जवाब आज के सेशन में मैं देने का पूरा प्रयास करूँगा। हालाँकि मैं बार-बार कट ऑफ प्रेडिक्शन नहीं करता हूँ, हर तीसरे पांचवें दिन मेरी इच्छा नहीं रहती है कि चलो भाई और कुछ नहीं है तो एक कट ऑफ का वीडियो बना देते हैं, ऐसी मेरी इच्छा नहीं रहती है। लेकिन आप लोग बार-बार जब मैसेज करते हैं तो मुझे लगा कि आज के इस एक ही सेशन में सभी बातों पे चर्चा कर लेनी चाहिए कि REET Mains की क्या रह सकती है, Second Grade की क्या रह सकती है, आरपीएससी School Lecturer की क्या रह सकती है, सब बातों पे आज हम चर्चा करेंगे। Winners World पहला वर्ष शानदार परिणाम। Winners World का जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है ये कोई बहुत पुराना प्लेटफॉर्म नहीं है, हमें केवल एक वर्ष और कुछ महीने हुए हैं। उसके बावजूद इतना शानदार परिणाम, आप लोगों का इतना सारा प्रेम, आप लोगों का इतना सारा विश्वास, निश्चित रूप से मैं आपका ऋणी हूँ और ऋणी रहूँगा।
आप पूछेंगे कई बच्चे कि सर शानदार परिणाम से क्या मतलब है, आपका कैसा परिणाम रहा, एक बार हम जानना चाहेंगे। बेटा हमने जब आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड का सिलेबस शुरू किया था तो काफी लेट शुरू किया था मैंने, इसलिए आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में हमारे पास बहुत अधिक संख्या में बच्चे नहीं थे, लेकिन जितने भी बच्चे हमारे पास थे उनमें प्रतिशत रूप से बहुत अच्छा परिणाम हमने दिया है और आप लोगों के विश्वास पर हम खरे उतरे हैं। अभी तक जो मेरे पास मैसेज आए हैं उनके अनुसार मैं कह सकता हूं कि 25 से 30 बच्चों का अंतिम सिलेक्शन हमारे यहां से होना चाहिए। बहुत ईमानदारी की बातें करता हूं, ऐसा नहीं है कि यहां आके कुछ भी आंकड़े में कह जाऊं, ऐसा नहीं है। मुझे लगता है कि हो सकता है भाई इससे पांच कम हो सकते हैं, पांच ज्यादा हो सकते हैं, तो इतने बच्चों का सिलेक्शन निश्चित रूप से हम देंगे। और पहले ही वर्ष, वो भी तब जब हमने शुरू किया था, तब अन्य जो बड़े-बड़े प्लेटफॉर्म थे उनके पास पहले से ही बच्चे चल रहे थे और पहले से ही उनके पास हजारों की संख्या में बच्चे इनरोल्ड थे। उसके बाद हमने शुरू किया और वो भी टेक्नोलॉजिकली हम बहुत मजबूत नहीं थे उस समय, फिर भी आप सब लोगों ने विश्वास दर्शाया, आप सब लोगों ने इनरोल किया अपने आप को। देखो ऑफलाइन जब होती है तो बच्चा जाके देखता है, उसके बाद वो एक दो दिन देखता है, उसको विश्वास हो जाता है और वहां इनरोल हो जाता है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में विश्वास बनाए रखना बहुत बड़ी बात है और वो भी वो प्लेटफॉर्म जो पहली बार आया हो। फिर भी आप सब लोगों ने बहुत बहुत प्रेम दिया और मैंने भी कभी आपका विश्वास तोड़ा नहीं। अब कुछ बच्चे जानना चाहेंगे कि सर पहले साल में आपका इतना अच्छा परिणाम और क्वालिटेटिव इतना शानदार परिणाम है, तो इसकी क्या वजह हो सकती है? उसकी वजह हम एक ही लाइन में आपको बताते हैं। Winners World means authentic exam oriented content. मेरा एक ही मकसद रहता है कि आपको जो भी कंटेंट दिया जाए वो एग्जाम ओरिएंटेड होना चाहिए। अभी भी आप जो भी बच्चे देख रहे हैं, चाहे वो हमसे REET Mains के लिए जुड़ा हो, चाहे वो हमसे Second Grade के लिए जुड़ा हो, चाहे वो हमसे School Lecturer के लिए जुड़ा हो, वो बच्चा इतना निश्चित रूप से कह सकता है, चाहे उसका आज सिलेक्शन हुआ हो या नहीं हुआ हो, लेकिन वो इतना जरूर कहेगा कि सर आपने जो हमें कंटेंट दिया था वो एग्जाम ओरिएंटेड था, वहां से क्वेश्चंस आए थे और लगभग सभी प्रश्न वहां से आए थे। हो सकता है भाई हमारी कोई कमी रह गई, सिलेक्शन नहीं हुआ, लेकिन कोई बच्चा ये नहीं कह सकता कि सर आपने जो कंटेंट दिया था उस पर आपने रिसर्च करके नहीं दिया, आपने एग्जाम ओरिएंटेड कंटेंट नहीं दिया, आपने ऑथेंटिक कंटेंट नहीं दिया, ये नहीं कह सकता। और यही आपके विश्वास की कुंजी है और मैं चाहता हूं किसी प्रकार का विश्वास आप आगे भी बनाए रखेंगे। अब चलते हैं अपन cut off marks. Provisional cut off marks क्या थे, ये 2018 का है। 2018 में प्रोविजनल क्या थे और फिर फाइनल क्या रहे, थोड़ा समझने का प्रयास करते हैं अपन।
317 नंबर थी, 317.07, और उसके बाद जो फाइनल, ये जनरल की है, Final Cut Off जो आई वो आई 330.99, यानी 331 अपन कह सकते हैं। लगभग कितने मार्क्स का डिफरेंस आया अभी? 13 से 14 मार्क्स मान लेते हैं अपन, लगभग इतना डिफरेंस इसमें आया भाई। ठीक है, क्या अब भी इतना ही डिफरेंस आएगा? उसके बाद देखिएगा यहां भी अच्छा खासा डिफरेंस है, कितने का डिफरेंस है देख लीजिएगा, 5 13, लगभग 18 नंबर का डिफरेंस है। यहां भी अच्छा खासा डिफरेंस है, और यहां भी देखिएगा आप लोग के 6 और 22, 15 का डिफरेंस यहां है, और यहां भी 12 का डिफरेंस यहां। तो अमूमन जो डिफरेंस आ रहा है वो आ रहा है 12 से, या फिर अपन कह सकते हैं 10 से लेके 15 मार्क्स का डिफरेंस हर कैटेगरी में आ रहा है। ये कब का परिणाम है? ये 2018 का परिणाम है। अब चलते हैं अपन इस बार की जो कट ऑफ है प्रोविजनल वो ये है। जनरल की जो Provisional Cut Off है वो है तीन सौ बाईस पॉइंट दो, तीन सौ बाईस पॉइंट नौ दो, और पिछली बार कितनी थी? पिछली बार थी 317, यानी यहां अपन देखें तो पिछली बार से ज्यादा है। और पिछली बार फाइनल जो कट ऑफ थी वो 330 थी, और अब इस आधार पे जब अपन Final Cut Off सोचेंगे तो Final Cut Off 330 से ऊपर जाने के आसार बन रहे हैं। इस हिसाब से तो यही है, लेकिन मुझे यूं लगता है कि बहुत ज्यादा वेरिएशन भी नहीं रहेगा, तो कम से कम आप लोग ये मान के चलिएगा कि 8 से 10 मार्क्स का डिफरेंस तो लगभग निश्चित है। 10 मार्क्स का डिफरेंस तो निश्चित है। मैंने जो आप लोगों को कट ऑफ बताई थी, फर्स्ट ग्रेड का जब एग्जाम हुआ था उसके बाद हमने जो कट ऑफ बताई थी वो मैंने आप लोगों को बताई थी कितनी, 332, हाईएस्ट जो बताई थी वो कितनी बताई थी, 332 बताई थी, 332 के आसपास। ठीक है, 324 से 332 मैंने आपको बताई थी। तो मुझे यूं लगता है कि वो मामला यहां तक के जा रहा है, ऐसा मुझे लगता है। फिर देखिएगा जब हमने 332 बताई थी तब भी बहुत सारे बच्चों ने कहा था कि सर बहुत ज्यादा आप कट ऑफ बता रहे हैं, इतनी नहीं जा सकती, क्योंकि इसकी वजह ये क्या होती है कि सिलेक्शन वाले बच्चे तो हमेशा ही कम होते हैं, प्रतिशत में कम होते हैं, और जिन बच्चों के मार्क्स कम होते हैं वो हमेशा ही ज्यादा होते हैं। तो बच्चे को हमेशा ये लगता है कि भाई कट ऑफ कितनी रहनी चाहिए, थोड़ी कम रहनी चाहिए, थोड़ी कम रहनी चाहिए, तो वो अपनी सुविधा के अनुसार उस प्रकार की बात मान लेता है। लेकिन मुझे यूं लगता है कि अब 332 के आसपास तो कट ऑफ रहनी ही रहनी चाहिए। 10 मार्क्स का डिफरेंस तो लगभग है, यानी 330 से लेके 332 ये यहाँ जो बच्चे हैं वो बिल्कुल ठीक पोजीशन पे हैं। कहां? 330 और 332, ये मेरा मानना है, किसका? जनरल का ये मानना है। उसके बाद में देखिएगा 305 ये है, तो ईडब्ल्यूएस की जो है वो भी वही अपन जोड़ेंगे इसमें 8 से 10, तो कितनी हो सकती है? ये भी कहां जा रही है? 315 के आसपास ये जा रही है। किसके आसपास भाई? 15 के आसपास जा रही है, 313 से लेके 15 के बीच में। ठीक है, देखो एग्जैक्ट प्रेडिक्शन करना लगभग संभव नहीं है कि आप ये बताएं कि भाई एग्जैक्ट यही होगी, ऐसा पॉसिबल नहीं है, और कम से कम मेरे लिए तो पॉसिबल नहीं है, मैं उस प्रकार की बातें नहीं करता हूं। ठीक है, उसके बाद आप पे इसी प्रकार से बाकी जो कैटेगरीज हैं उनका भी आप इसी प्रकार से आकलन कर सकते हैं। अब चलते हैं अपन आगे की बात पे। क्या Provisional Cut Off एक्सपेक्टेड से ज्यादा है? कई बच्चों के दिमाग में आ रही है कि सर ये तो बहुत ज्यादा कट ऑफ आ गई है, हमने तो ऐसा सोचा ही नहीं था। नहीं बेटा, ये बहुत ज्यादा नहीं है। आप पे पिछली बार का देखते हैं तब उतना ही है, उससे पहले का देखे हैं तब भी 330 के आसपास है, उससे पहले का देखते हैं तब भी 330, 32, 33 के आसपास है। तो लगभग मेरिट यही रहती है, यही मेरिट रहती है। ठीक है, फिर कई बच्चे ऐसे भी हैं जो इससे पहले वाली भर्ती के लिए तैयारी कर रहे थे, उससे पहले वाले के लिए भी कर रहे थे, और अब उन्होंने फर्स्ट ग्रेड के लिए तीसरी बार एग्जाम दिया था, तो उनकी तैयारी बाकी लोगों से क्या हो गई, और ज्यादा अच्छी हो गई, तो कट ऑफ धीरे धीरे ऊपर चली जाती है। फिर इसकी एक वजह यह भी है कि जो पहला पेपर था वो बहुत ज्यादा डिफिकल्ट नहीं था, तो मुझे लगता है कि जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ थी उतनी है, बहुत ज्यादा नहीं है। अब चलते हैं अपन आगे। क्या इस कट ऑफ से second grade, third grade cut off का कुछ सटीक अनुमान लगाया जा सकता है? नहीं, इस कट ऑफ का संबंध Second Grade और फर्स्ट ग्रेड से नहीं है। फर्स्ट ग्रेड का पेपर का स्तर, पेपर का नेचर अलग, REET Mains के पेपर का स्तर, पेपर का नेचर अलग। तो ऐसा नहीं है कि कुछ बच्चे कह रहे हैं कि सर ये बहुत ज्यादा रह गई, तो ऐसा तो नहीं है कि REET Mains की भी कट ऑफ बहुत ज्यादा चली जाएगी, Second Grade की भी कट ऑफ बहुत ज्यादा चली जाएगी। अब इसकी तो एक ही बात कही जा सकती है कि बेटा कि आप लोगों ने अभी क्या मान रखी है, उस हिसाब से अगर हो तो अलग अलग बात है, बाकी मुझे नहीं लगता कि बहुत ज्यादा कट ऑफ जानी चाहिए। अब देखते हैं अपन कि सर Second Grade की कट ऑफ क्या हो सकती है। भाई Second Grade की जो है अभी की वगैरह भी आ गई, REET Mains की की आ गई, तो सर अब कट ऑफ क्या हो सकती है?
आज भी मैं वही कट ऑफ बताऊंगा जो मैंने पहले दिन जो वीडियो बनाकर कट ऑफ डाली थी, क्योंकि फर्स्ट ग्रेड भी हमने वही बताई और लगभग वही है। Second Grade भी जो मैंने उस वीडियो में बताई थी वही आज, क्योंकि ऐसा नहीं होता है कि हर तीसरे पांचवें दिन आप कट ऑफ बदल बदल कर बता रहे हैं, ऐसा नहीं है। मैं पहले ही बहुत सोच समझ कर चीजों को करता हूं और उसके बाद एक बार जब हो जाती हैं बातें तो फिर उसमें बार बार चेंज करने की आवश्यकता नहीं है। Second Grade की कट ऑफ जो हमने उस समय बताई थी वो बताई थी 327 से लेके 330 बताई थी, 325 से 330 बताई थी, 325 से 330 ये जनरल मेल की हमने कट ऑफ बताई थी, 325 से 330। मुझे यूं लगता है कि अभी भी यही है, अभी भी यही है, यानी 325 तक हो सकती है या फिर 330 भी जा सकती है। 325 हो सकती है तो प्रोविजनल कितनी हो सकती है? प्रोविजनल जो है वो 315 के आसपास हो सकती है, एक दो नंबर ऊपर नीचे, बाकी ये यहां तक आ सकती है। अभी भी कई बच्चों को लगेगा कि सर आप बहुत ज्यादा बता रहे हैं, तो मुझे तो ये लगता है भी हो सकता है मेरा आकलन सही नहीं हो, लेकिन जो मुझे बच्चों से पता चल रहा है पेपर के नेचर के बाद, तो मुझे ऐसा लगता है, ठीक है। उसके बाद जो REET Mains की कट ऑफ मैंने बताई थी वो बताई थी 188 से एक सौ चौरानवे मार्क्स, 188 से एक सौ चौरानवे मार्क्स, ये किसकी बताई थी बेटा? जनरल की मेल की बताई थी। और आज भी मुझे यही लगता है, आज भी यही लगता है कि जनरल की जो इंग्लिश की REET Mains की जो कट ऑफ होनी चाहिए वो आज भी मुझे ये लगता है कि 188 से एक सौ चौरानवे मार्क्स होने चाहिए। तो ये आज की अपनी चर्चा थी। बहुत अच्छी बात है कि बहुत सारे विनर्स का सिलेक्शन हुआ है और जब REET Mains का परिणाम आएगा तब निश्चित रूप से विनर्स जो हैं वो पूरे राजस्थान में छा जाएंगे, क्योंकि बड़ी संख्या में हमारे पास बच्चे थे उसमें। और Second Grade का परिणाम आएगा तब भी बहुत अच्छा परिणाम की हम आशा रखते हैं। और आरपीएससी School Lecturer का जो परिणाम आया है ये भी बहुत सुखद है, बहुत शानदार है। आप सबके विश्वास के लिए बहुत बहुत आभार। Thank you, thank you very much.